नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mcx Sure Gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे technical analysis की, चार्ट रीडिंग की और मूविंग एवरेज के इस्तेमाल की। दोस्तों मूविंग एवरेज एक बहुत ही कॉमन Indicator है जिसको stockmarket में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे किस किस तरीके से मूविंग एवरेज को इस्तेमाल किया जाता है और कौन-कौन सी मूविंग एवरेजेस अवेलेबल होती हैं एनालिसिस करने के लिए। तो दोस्तों ज़्यादा समय न गंवाते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे आग्रह करूंगा कि अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साइड में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे जो अभी आपको देखने को मिलेगा वो आपको किसी और चैनल में नहीं मिलेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और अब मैं आपको दिखाता हूँ हमारा चार्टिंग प्लेटफॉर्म। ये दोस्तों चार्टिंग प्लेटफॉर्म है मेटा ट्रेडर 4 प्लेटफॉर्म, जिसको हम अभी चार्टिंग के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। बेसिकली बहुत सारे अलग-अलग चार्टिंग प्लेटफॉर्म्स मार्केट में अवेलेबल हैं और मिलते भी हैं। आप कोई भी चार्टिंग प्लेटफॉर्म यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम मेटा ट्रेडर 4 यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये हमें सबसे अच्छा लगता है और ये एक ऑनलाइन चार्टिंग प्लेटफॉर्म भी है। मार्केट में जितने भी चार्टिंग प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं वो सब ऑफलाइन चार्टिंग प्लेटफॉर्म होते हैं, क्योंकि उसमें हम डेटा फीड अलग से एक software रन करके उसके साथ मर्ज करते हैं। लेकिन इस software में डिफ़ॉल्ट लॉगिन आईडी पासवर्ड डालने से ये चल जाता है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि मूविंग एवरेज कौन सी कौन सी होती है और किस तरीके से मूविंग एवरेज को इस्तेमाल किया जाता है। मूविंग एवरेज का जैसे नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि किसी पर्टिकुलर पीरियड के मूविंग की एक एवरेज निकाली जाती है, एक मीडियन निकाला जाता है और उस प्राइस को दिखाया जाता है यहाँ पर लाइन के ज़रिए, और उसमें आपको पता लगता है कि किस तरीके से मार्केट मूव कर रही है उस पीरियड के मूविंग एवरेज के हिसाब से। तो यहाँ पर दोस्तों लेफ़्ट साइड में आपको एक Indicator की विंडो मिलती है, उसमें बहुत सारे अलग-अलग इंडिकेटर्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें हमें सबसे पहले मूविंग एवरेज देखनी है तो हम ट्रेंड के सेक्शन में जाएंगे। वहाँ हमें एक ये मूविंग एवरेज के नाम से एक फाइल मिलेगी, उस फाइल पे हमें डबल क्लिक करना है। तो दोस्तों जब हम इसको डबल क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये कुछ लेवल्स यहाँ पर मिलते हैं। जैसे सबसे पहली चीज़ है पीरियड, कि कितने पीरियड का मूविंग एवरेज रखना है। अब इसमें मैं आपको दोस्तों एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग बताता हूँ। बहुत सारे लोग जो चार्टिंग एनालिसिस बताते हैं, technical analysis के बारे में जानकारी देते हैं, वो क्या कहते हैं कि 14 लिखा तो मतलब 14 दिन का मूविंग एवरेज, 25 लिखा तो मतलब 25 डेज़ का मूविंग एवरेज। एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। ये होता है कि जिस भी टाइम फ्रेम पे आप इसको इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी पहली कितनी कैंडल्स का आपको एनालिसिस करके लेके आना है रिजल्ट। तो पीरियड में जैसे डिफ़ॉल्ट जो पीरियड होता है, यहाँ पर मूविंग एवरेज का जो डाल के देते हैं वो 14 पीरियड का मूविंग एवरेज होता है। तो चलिए दोस्तों 14 पीरियड के मूविंग एवरेज से ही शुरू करते हैं। यहाँ पर शिफ्ट दिया है, शिफ्ट का मतलब है अभी शिफ्ट जीरो है, यानी कि 14 कैंडल के बाद पंद्रहवीं कैंडल पे वो आपको डॉट बना के दिखा देगा। अगर आप शिफ्ट को वन टू थ्री फोर करते हैं तो उतनी कैंडल आगे ये आपको लाइन दिखाना शुरू कर देगा। इसको शिफ्ट बोलते हैं। तो अभी हमें शिफ्ट को कुछ नहीं करना है, ज़ीरो करना है। उसके बाद मूविंग एवरेज का जो मेथड है वो यहाँ पर चार अलग अलग तरीके की मूविंग एवरेज आपको मिलती है। पहला होता है सिंपल, दूसरा है एक्सपोनेंशियल, तीसरा है स्मूथ और चौथा है लीनियर वेटेड। दोस्तों इन चारों मूविंग एवरेजेस की कैलकुलेशन करने का फॉर्मूला अलग अलग है। यहाँ पर मैं इतना टेक्निकल नहीं जाऊँगा, कैलकुलेशन बताने के बारे में नहीं जाऊँगा। बेसिकली हमें ट्रेड्स को देखना है, हमें ट्रेडिंग को देखना है, किस तरीके से हमारी ट्रेड्स परफॉर्म होंगी। तो हमारे लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि हम इसको चार्ट पे अप्लाई करके देखेंगे कि कौन सा मूविंग एवरेज हमें किस तरीके की सहूलियतें प्रोवाइड कर रहा है। तो सबसे पहले जो इनका डिफ़ॉल्ट होता है वो सिंपल। अब जो चौदह कैंडल्स हैं आपकी, उनके कौन से डेटा को उठा के उसका आपको मूविंग एवरेज निकालना है, ये एक मैटर अलग से है। तो इस चीज़ के लिए हमें क्या करना होता है, इस चीज़ के लिए हमें यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलता है। तो इसका जो ऑप्शन मिलता है उसमें हमें नीचे अलग-अलग चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि क्लोज प्राइस पे का लेके आना है, ओपन प्राइस का लेके आना है, हाई प्राइस का लेके आना है, लो प्राइस का लेके आना है और मीडियन का लेके आना है, या typical price high low close divided by three करना है, या फिर weighted price high low close close divided by four करना है। तो इस तरीके से अलग-अलग चीज़ें की आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाते हैं। क्लोज का मतलब क्या है कि चौदह कैंडल्स की पिछली क्लोजिंग के हिसाब से चौदह कैंडल की क्लोजिंग को जोड़ेगा और उसके डिवाइडेड बाय फोर्टीन करेगा। सिंपल मूविंग एवरेज के फॉर्मूले पर बता रहा हूँ। और उसके बाद जो भी प्राइस निकल के आएगा वो उसके हिसाब से लाइन बनानी शुरू कर देगा। अगले कैंडल पे वो पहली वाली कैंडल को छोड़ देगा और उससे अगली चौदह कैंडल्स को लेना शुरू कर देगा। इस तरीके से वो प्राइस बनाता हुआ, लाइन बनाता हुआ आता है। अब यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है कि कलर किस तरीके से रखना है। ये दोस्तों मैं आपको मूव ये MT4 के बारे में बता रहा हूँ। अगर आपके पास कोई और अदर software है तो आप उसमें देख सकते हैं क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं, उस हिसाब से आप ये चीज़ें करते हैं। सब में कॉमन ऑप्शंस ये होते ही हैं। तो अब यहाँ पर कलर हमें जो भी लेना है वो कलर हम ले सकते हैं। तो जैसे मान लो ग्रीन कलर लेना है मुझे, तो यहाँ पे मैंने इसको लाइम ग्रीन कर दिया। उसके बाद यहाँ पर आता है कि ऑप्शन, यहाँ पर अगर हम सिंपल छोटी वाली लाइन रखते हैं सबसे पतली, तो ये यहाँ पर एक खुल जाता है ऑप्शन जिसमें हम डॉटेड या जैसे भी लाइन हमें लेनी है उस लाइन को चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा बड़ी लाइन दे के बताऊँगा ताकि आपको ढंग से समझ में आ पाएँ चीज़ें। तो मैं सेकंड हाईएस्ट मोटी लाइन जो यहाँ पर है वो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। जब ये सब चीज़ कर लेंगे आप, उसके बाद आप इसको ओके कर सकते हैं। तो जब दोस्तों इसको हमने ओके किया तो ये यहाँ ऐसे चार्ट पे हमें ऐसे चीज़ें दिखाई दे रही हैं। अब यहाँ पर किस तरीके से हमें ये जानना होता है कि मार्केट का जो प्राइस है वो किस जोन में है, बाइंग जोन में है या सेलिंग जोन में है, उसको जानने के लिए हम यहाँ पर इसको देख लेते हैं कि जो भी प्राइस अगर इस मूविंग एवरेज के ऊपर चल रहा है, ऊपर ऊपर ग्रो कर रहा है, तो मतलब कि हमारा जो ट्रेंड है वो बुलिश ट्रेंड है और मार्केट इसके ऊपर चल रही है, इसका मतलब बुलिश ट्रेंड चल रहा है और बाइंग की पोजीशन बनाई जा सकती है। अगर प्राइस इसके नीचे आ जाता है तो हम कहते हैं कि सेलिंग की पोजीशन बनाई जा सकती है। अब यहाँ पर दोस्तों किस तरीके से हमें आइडिया लगाना है, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके आपको बताता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे हमें इस तरीके से दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे जो है प्राइस इसके नीचे आ गया, मतलब एक छोटा सा सेलिंग का यहाँ पर जोन बन गया। और सेलिंग जोन बनने के बाद आपको, लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ और दोस्तों आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको फिल्टरेशन करना है इन चीज़ों का, वो मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कंडीशंस के बाद बात की किस तरीके से हमें ट्रेडिंग करनी होती है इस पर। फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि जब प्राइस इसके ऊपर आता है, क्रॉस करके कैंडल क्लोज होती है और उसके बाद अगली कैंडल भी बुलिश है, तो हम उसकी अगली कैंडल में बाइंग की पोजीशन लेने की कोशिश करते हैं, बाय करने की कोशिश करते हैं और साथ में कुछ एक प्रॉफिट लेके हम लोग निकल जाते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखिए कि जो रेड कैंडल है, यहाँ पर हम लोग बाय लेंगे क्योंकि दो कैंडल्स, एक कैंडल क्लोज हुई मूविंग एवरेज के ऊपर, वो बुलिश थी। यहाँ पर नहीं तो हम इस कैंडल से भी आइडिया लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर ये कैंडल इसको क्रॉस करके ऊपर गई है और ये कैंडल उसके बाद ऊपर ही बनी है, लेकिन इसके साथ टच थी, ठीक है। तो अगर हम इस कैंडल के हिसाब से भी लेते हैं तो दो कैंडल का हमें वेट करना होगा। एक कैंडल इस मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज होनी चाहिए और उसके बाद एक कैंडल और ग्रीन कलर की बननी चाहिए, तभी हम बाई की पोजीशन लेंगे। तो मान लीजिए यहाँ से हम बाई की पोजीशन लेते हैं तो हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा कि कोई भी कैंडल अगर इस लाइन के नीचे क्लोज होती है तो हम उसको स्टॉप लॉस कंसीडर करेंगे। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक लंबी सी लाइन यहाँ पर बनी और ये इसके नीचे क्रॉस होगी, तो यहाँ पर हम अपना तो जो है स्टॉप लॉस लगा सकते हैं या फिर यहाँ पर हम अपनी ट्रेड से एग्जिट हो सकते हैं। अब यहाँ पर हम एग्जिट हो गए। अब ये मान लो यहाँ पर सेल का पोजीशन जो मैंने अभी बताया था, देखो दोस्तों तुरंत तुरंत हमें सेल का पोजीशन नहीं बनाना है। मैंने कहा कि एक कैंडल इसके बाद क्लोज हो और उसके बाद एक कैंडल और रेड कलर की बनेगी, तब हम आगे सेल की पोजीशन बनाएंगे। लेकिन यहाँ पर अगली कैंडल नहीं तुरंत रिकवरी कर दी तो हम यहाँ पर सेल की पोजीशन दोबारा से नहीं बनाएंगे और हम यहाँ पर फिर से बाय की पोजीशन में आके बैठ जाएंगे। यहाँ पे से हम बाय करेंगे और इस लेवल पे आके फिर से हमें सेल करने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर देनी है दोबारा से और उसके बाद अगली कैंडल जैसे कि रेड बनी तो हम अगली कैंडल में यहाँ पे सेल कर सकते हैं और उसके बाद मार्केट काफ़ी डाउन गया है और उसके बाद यहाँ पर आके इसने इसको कैंडल को क्लोज कर दिया तो हम यहाँ पर इसको एग्जिट भी कर देंगे। तो छोटे-छोटे लॉसेज होते हैं और अच्छे खासे प्रॉफिट्स यहाँ पर मूविंग एवरेज को यूज़ करने से। डिफ़ॉल्ट मूविंग एवरेज है, अब इसमें आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, आप देख सकते हैं ये मूविंग एवरेज कौन से पीरियड में, मतलब कौन से चार्ट में, कौन से टाइम फ्रेम में बेस्ट काम करेगी, वो आपको यहाँ पर थोड़ा सा होमवर्क करना होगा क्योंकि सब कुछ आपको पका पकाया नहीं मिल सकता, सब कुछ आपको बना बनाया नहीं मिल सकता। हर एक सिंबल की वॉलेटिलिटी लेवल, हर एक सिंबल का जो आ, कहते हैं मूवमेंट अलग अलग होता है। जो वॉलेटिलिटी बोलते हैं जिसको, वॉलेटिलिटी वो अलग-अलग होती है। तो आपको उस हिसाब से चीज़ें करनी होंगी, आपको फ्लेक्सिबिलिटी लाने के लिए मूविंग एवरेज के पीरियड्स को अलग-अलग बदल-बदल के देखना होगा, तभी आपको अच्छे से पता लगेगा कि कौन सी मूविंग एवरेज बढ़िया काम कर रही है कौन से चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पर देखिए निफ्टी के चार्ट में मैंने बताया, अब ये तो था सिंगल मूविंग एवरेज जिसमें आपने एक लाइन लगाई और एक लाइन के हिसाब से आपने अंदाज़ा लगा लिया कि भाई किस तरीके से मुझे बाय के या सेल के ट्रेंड में जाना है। जैसे मैं यहाँ पर आपको इस वाली कैंडल के बारे में बता रहा था, तो यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, देखो यहाँ पे इसने सेल तो दिया लेकिन अगली जो कैंडल थी वो ग्रीन बनी, तो इसको हम सेल को कंसीडर नहीं करेंगे, यहाँ पर हमें फिल्टरेशन हो जाएगा, इस, इस नुकसान से हम बच सकते हैं। ये चीज़ हमें हमेशा याद रखनी है, कभी भी आप कोई भी बाय का या सेल का ट्रेड लेते हो तो जैसे अगला कैंडल अगर ग्रीन बन जाता है, क्योंकि थोड़ा सा वेट करना बनता है दोस्तों, तुरंत तुरंत ट्रेड लेना है ज़रूरी नहीं है ट्रेड लेना। अगर हमारे को अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही तो ज़रूरी नहीं है ट्रेड लेना, क्योंकि आ, हमने कोई कसम नहीं खा रखी कि हम रोज़ ही ट्रेड करेंगे, हम हर एक बार जैसे मूविंग एवरेज ऊपर या नीचे जाएगी तो ट्रेड करेंगे। अगर हमें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है तभी हमें जाना है, अदरवाइज नहीं जाना है। तो इस तरीके से हमें ध्यान रखना है। अब यहाँ पे एक चीज़ और बताता हूँ दोस्तों, कई बार क्या होता है कि मार्केट जो है ना कंसोलिडेशन मोड में होती है और कई सारी कैंडल इस मूविंग एवरेज के आसपास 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 बन सकती हैं। तो अब यहाँ पे आप बार बार buy sell buy sell buy sell की ट्रेड्स तो नहीं लेंगे, तो इसकी इस चीज़ की फिल्ट्रेशन करने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, हम एक और मूविंग एवरेज यूज़ कर लेते हैं। और जब हम दो मूविंग एवरेजेस को यूज़ करते हैं तो उसको हम बोलते हैं मूविंग एवरेज क्रॉसओवर। यानी कि अब हम काम करेंगे क्रॉसओवर के ऊपर, जब दो मूविंग एवरेज आपस में क्रॉस करेंगी तो हम ट्रेड करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे बताता हूँ, जैसे मान लो हमने पिछली बार सिंपल मूविंग एवरेज ली चौदह पीरियड की, अब हम यहाँ पर एक और मूविंग एवरेज ले सकते हैं। मान लीजिए मुझे चाहिए ट्वेंटी सिक्स पीरियड की मूविंग एवरेज और यहाँ पर मुझे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज चाहिए और यहाँ पर मैं रेड कलर कर देता हूँ इसको, ऑरेंज रेड हो गया ये, और इसको क्लोज पे रखता हूँ, शिफ्ट में मुझे ज़ीरो ही रखना है। अब मैं इसको ओके करता हूँ, तो जब हम इसको ओके करते हैं तो ये हमें थोड़ी सी और कस्टमाइजेशन करके दे देता है चार्ट के अंदर। और ये यहाँ पर हमें देखो दोस्तों बता रहा है कि जब हमने क्रॉस ओवर किया, जब अब इसमें कंडीशन में क्या है दोस्तों, जब ग्रीन कलर वाली लाइन ऊपर है और रेड कलर वाली लाइन नीचे है, उसका मतलब ये होगा कि हम बाय की पोजीशन में बने रहेंगे। तो बाय की पोजीशन में बने रहेंगे। तो अभी क्या है, यहाँ पर देखिए जो पिछली बार जो हमने सिंगल मूविंग एवरेज में जो प्रॉब्लम देखी थी कि बार बार यहाँ पर प्राइस ऊपर नीचे हो रहा था, उसको प्रॉब्लम से हमें निजात यहाँ पर मिल जाती है, क्योंकि हमारी जो स्लो, इसको भी एक चीज़ और बताता हूँ दोस्तों, जो जो छोटे पीरियड की मूविंग एवरेज होती है उसको हम कहते हैं फास्ट मूविंग एवरेज, और जो बड़े मूव पीरियड की मूविंग एवरेज होती है उसमें दोनों मूविंग एवरेजेस में उसको हम कहते हैं स्लो मूविंग एवरेज। तो यहाँ पर स्लो मूविंग एवरेज जो है वो कह रही है कि अभी आप रुक सकते हो, ज़्यादा बड़ा मूव नहीं आया है। ज़्यादा बड़ा मूव कब आएगा, इस तरीके से जब ये इन दोनों को क्रॉस कर गई तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशन को एग्जिट कर सकते हो, उससे पहले आप बाय में बने रह सकते हो। यहाँ पर देखो, यहाँ से कंफर्मेशन हमें बाय का मिला था और यहाँ से लेके यहाँ पर हमें एग्जिट करने को बोला गया है, यानी कि 180 पॉइंट के आसपास का प्रॉफिट मिल गया। लेकिन यहाँ से हम अगली ट्रेड नहीं लेंगे क्योंकि हमारा सेल के बाद अगला कैंडल जो है ग्रीन बन गया, यानी कि मार्केट रिकवर हो रही है। तो रिकवर होने पे हम यहाँ पर कैंडल क्लोजिंग का वेट करेंगे। कैंडल क्लोजिंग होने के बाद देखेंगे अगली कैंडल यहाँ पर रेड बनी है, तो फिर हमें यहाँ पर भी पोजीशन नहीं लेना। उसके बाद फिर एक कैंडल यहाँ पर वेट करेंगे। यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर बुलिश कैंडल बनी, लेकिन उसके बाद फिर अगली कैंडल यहाँ पर रेड बन गई। तो इस तरीके से, इस तरीके की जब मूवमेंट है तो उसमें हम क्या करेंगे, ट्रेड नहीं करेंगे क्योंकि हमें पता नहीं है क्या होने वाला है। जैसे आप देखो अगले दिन हालांकि मार्केट ऊपर चला गया, लेकिन ये, ये तो गैप्स है मार्केट का, इससे हमें कुछ लेना देना नहीं क्योंकि इसमें हमें कोई प्रॉफिट नहीं मिलता अगर हम इंट्राडे ट्रेडर हैं तो। अगर हम पोजिशनल ट्रेडर हैं तो मे बी हम एक बार को सोच सकते हैं, लेकिन इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए हम बिल्कुल नहीं सोचेंगे। उसके बाद अगर हम यहाँ पर जाते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पर दोबारा से मूविंग एवरेज ने एक को लाइन को टच किया। टच करने के बाद अगली जो मूविंग एवरेज की कैंडल, अगली जो कैंडल है वो ग्रीन यहाँ पर बन जाती है। तो यहाँ से हम अपना बाय का पोजीशन लेंगे। कहाँ से लेंगे दोस्तों हम अपना बाय का पोजीशन? हम अपना बाय का पोजीशन यहाँ पे लेंगे, दो कैंडल ग्रीन बनने के बाद तीसरी कैंडल पे। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा कंफर्मेशन मिल जाता है। वो प्रॉफिट हमसे मिस हो गया, लेकिन उस प्रॉफिट को मिस होने का हमें मलाल नहीं करना है। हमें ये चीज़ देखनी है कि हमारा जो एक्यूरेसी लेवल है वो बना रहना चाहिए, क्योंकि वो कंसोलिडेशन हो रही थी वहाँ पर, एक कैंडल ग्रीन, एक कैंडल रेड, एक कैंडल ग्रीन, एक कैंडल रेड, तो उसमें कंफर्मेशन नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर दो कैंडल के बाद यहाँ पर देखो हमें अच्छा खासा मूव देखने को मिला, उसके बाद मार्केट ये देखो ऊपर गई, यहाँ पर इसने कैंडल यहाँ पे नीचे गई। अब तो यहाँ पे जब नीचे जाने के बाद यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पे ये मैं इसको एक और लाइन बना देता हूँ, इसके बाद जो अगली कैंडल बनी वो ग्रीन बनी, यानी कि सेल की पोजीशन के बाद फिर से वो ऊपर बन गया। तो इसका मतलब हम यहाँ पर कोई पोजीशन नहीं लेंगे अपनी, और यहाँ पर कोई पोजीशन नहीं लेंगे। उसके बाद आगे जाएंगे, आगे जाने के बाद आप देख सक-, देख सकते हो कि यहाँ पर फिर से यहाँ पर इस तरीके से बाय का पोजीशन बन गया। तो यहाँ पर देखोगे कि एक कैंडल इसने क्लोज किया और अगली कैंडल क्लोज करने के बाद बाय का पोजीशन बन गया। ये था सिंगल मूविंग एवरेज का। डबल मूविंग एवरेज में तो हमें पता ही है कि हमारा जो ट्रेंड है वो हम जब नीचे वाली लाइन जो स्लो मूविंग एवरेज को क्रॉस करेगी तभी हम एग्जिट होंगे। तो ये जो पॉइंट्स थे इनको हम इग्नोर कर सकते हैं अगर हम डुअल मूविंग एवरेज यूज़ कर रहे हैं तो। अगर सिंगल मूविंग एवरेज का यूज़ कर रहे हैं तो फिर ये हमारे लिए पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगर हम डुअल मूविंग एवरेज यानी कि क्रॉस ओवर यूज़ कर रहे हैं तो ये कैंडल हमारे लिए जो है एग्जिट की कैंडल होगी। अब यहाँ पर भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों मूविंग एवरेज को इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोग दो मूविंग एवरेज लगाते हैं, कुछ तीन लगाते हैं, कुछ चार लगाते हैं।
और कुछ पाँच लगाते हैं। अलग अलग लोग मूविंग एवरेज क्रॉसओवर लगाते हैं। बेसिकली हम जो काम कर रहे होते हैं दोस्तों, मैं सिंपल आपको एक चीज़ बताता हूँ, चार पाँच छः दस मूविंग एवरेज लगाने का कोई खास फ़ायदा होता नहीं है, क्योंकि अगर आप चार पाँच मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर पे काम कर रहे हो दैट मीन्स आप फर्स्ट और लास्ट मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर पे काम कर रहे हो, क्योंकि जब सारी मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर होगा तो जो सबसे स्लो मूविंग एवरेज और जो सबसे फास्ट मूविंग एवरेज है, जब उनका क्रॉसओवर होगा उस वक्त सारी मूविंग एवरेजेस का क्रॉसओवर हुआ होता है। तो आपको कभी भी ये चीज़ ध्यान देनी है कि आप छः सात मूविंग एवरेज लगा के ट्रेडिंग कर रहे हो तो उसका कोई खास फ़ायदा नहीं होता, मतलब वही होता है कि आप दो मूविंग एवरेज लगा रहे हो। अब यहाँ पर ये जो दो मूविंग एवरेजेस थी, इन मूविंग एवरेजेस के एवरेज में अगर हम दूसरी मूविंग है जैसे छब्बीस पीरियड के मैं स्मूथ मूविंग एवरेज लगाता हूँ तो यहाँ पर देखो ये काफ़ी सारा नीचे चला गया ये मामला इसका। तो स्मूथ मूविंग एवरेज हम तब लगाते हैं जब हमारे को आ, मतलब थोड़ा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव में ट्रेड करना होता है। अब यहाँ पर देखो मैं फोर्टीन पीरियड की स्मूथ मूविंग एवरेज लगाता हूँ तो वो आपको वो भी नीचे ही मिलेगी काफ़ी। तो ये देखो दोस्तों, यहाँ पे क्या है, लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव में अगर थोड़ा सा ट्रेड लेना तो ही हमारे लिए वो कामयाब है, अदरवाइज नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी सारे बड़े गैप्स के बाद यहाँ पर मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर यहाँ आपको दिखाई दे रहे हैं। मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर में सिंपल सा फंडा ये होता है कि जब क्रॉस हुआ, जैसे यहाँ पर क्रॉस हुआ है तो यहाँ पे क्रॉस हुआ है, उसके बाद हमें आगे ट्रेड बनाना है सेल का, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों क्रॉस हो गया और यहाँ पे क्रॉस होने के बाद हमें यहाँ पे हमारा क्रॉसओवर एग्जैक्टली होता है। जब कैंडल क्लोज होगी तो यहाँ पे क्रॉसओवर बनेगा। तो इसके बाद हमें अगली कैंडल का वेट करना है और अगली कैंडल के बाद हम पोजीशन ले सकते हैं। अगर आप हम इंट्राडे ट्रेडर हैं तो इस तरीके से हम पोजीशन ले सकते हैं। जो भी थोड़ा बहुत प्रॉफिट आपको लेना है उसको लेके आप यहाँ से निकल सकते हो या डे क्लोज पे आप अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर सकते हो। तो ये हो गया एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के बाद स्मूथ मूविंग एवरेज का, जिसमें कि आप को थोड़ा सा आ, मतलब लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव के लिए थोड़ा तीन चार दिन के होराइजन के लिए अगर आपको करना है और इंट्राडे भी करना है तो भी आपको ये चीज़ ध्यान देनी है कि गैप्स इस तरीके से यहाँ पे मिलने चाहिए। पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए वो ध्यान रखने वाली चीज़ें। अब देखो यहाँ पे यहाँ पे देखो दोस्तों, ये जो मूविंग एवरेज के जो पीरियड यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया था, ये ये मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, और पंद्रहवीं मूविंग एवरेज से शुरू हुआ ये, ठीक है। ऐसे ये ट्वेंटी सिक्स कैंडल से शुरू हुआ है। तो ये चीज़ भी मैं आपको क्लियर कर दे कर दी है कि कई बार लोग जो कहते हैं ना चौदह दिन की मूविंग एवरेज, पच्चीस दिन की, पचास दिन की, वो पच्चीस दिन पचास दिन से कोई मतलब नहीं होता है उसका। और पच्चीस दिन चौदह दिन आप तब कह सकते हो अगर आप डे वन चार्ट यूज़ कर रहे हो, आप डेली चार्ट यूज़ कर रहे हो तो आप कह सकते हो कि हाँ भाई डेली का चार्ट यूज़ कर रहे हो तो चौदह पीरियड का मतलब चौदह दिन हो गया। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता, पंद्रह मिनट की कैंडल यूज़ करो, चाहे तीस मिनट की कैंडल यूज़ करो, चाहे वन आवर की कैंडल यूज़ करो, जितने टाइम पीरियड की आप कैंडल यूज़ कर रहे हो उसकी चौदह कैंडल या उसकी पंद्रह कैंडल या जो भी पीरियड आप चूज़ करते हो उस पीरियड को मूविंग एवरेज को इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। तो ये था दोस्तों मूविंग एवरेज के बारे में कि जो मैंने आपको बताया, इसमें अलग अलग मूविंग एवरेजेस मैंने लगा के दिखाई हैं आपको। स्मूथ, लीनियर वेटेड का भी सेम फंडा है दोस्तों। यहाँ पर देखो मैं लीनियर वेटेड चेंज करता हूँ तो इसकी इनकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है। अब इसमें क्या है कि अलग अलग कैलकुलेशंस के ऊपर ये चीज़ें बन रही हैं, अलग अलग कैलकुलेशन के हिसाब से मूविंग एवरेज का डेटा ये निकाल के लेके आ रहा है। तो जब आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको सबसे पहले थोड़ा सा होमवर्क करना होगा, देखना होगा कौन से पीरियड की मूविंग एवरेज बेस्ट काम करती है और कौन से पीरियड की मूविंग एवरेज के बाद आपको ट्रेड करना है। हाँ, लेकिन एक चीज़ मैं बता देता हूँ, अगर आप यूज़ करते हो, इन्वेस्टिंग करते हो, यानी कि अगर आप इन्वेस्टर हो, आप ट्रेडर नहीं हो, आप इन्वेस्टमेंट करते हो, तो आपके लिए मैं एक बेहतरीन मूविंग एवरेज बता देता हूँ। वो मूविंग एवरेज है दोस्तों 200 पीरियड की मूविंग एवरेज, यानी कि 200 कैंडल के हिसाब से डेटा निकाल के लाता है ये। इसको हम येलो कलर से दिखाते हैं ज़्यादातर और इसको हम बोलते हैं गोल्डन लाइन। क्या बोलते हैं दोस्तों? Golden line. गोल्डन लाइन का मतलब ये है कि इस मूविंग एवरेज के ऊपर या नीचे जाने पे अच्छा खासा मूव मार्केट देती है अक्सर। आप देख सकते हो अगर आप इन्वेस्टर हो और आप इन्वेस्टमेंट करते हो किसी भी स्टॉक में, लेट सपोज आप लॉन्ग टर्म पीरियड में काम करते हो, अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको ये पता देगा कि कौन से स्टॉक में अच्छी खासी मूव चल रही है। आप 200 पीरियड की मूविंग एवरेज को देख के अपने स्टॉक्स को होल्ड कर सकते हो। आपको अच्छा खासा आइडिया उससे मिल जाएगा कि किस तरीके से आपकी पोजीशंस को रखना है, आपने रहना है। आप देख सकते हो यहाँ पर 8 अक्टूबर में जो ये मैंने अभी चार्ट लगा हुआ है, इसमें एस आर एफ का 1 आवर का चार्ट है। ये देखो क्रॉस ओवर करके यहाँ पे कैंडल बनी थी, 4200 का प्राइस था। अगर आप 4200 के प्राइस में लेते हैं, उसके बाद आप देखो यहाँ पर आके इस लेवल पे आपको यहाँ पर एक बार क्लोजिंग करनी पड़ेगी अपनी 4300 कुछ पे, और उसके बाद फिर से अगली कैंडल जो मूव कर गई है और यहाँ पे टच कर गई है तो यहाँ से फिर दोबारा से बाइंग बन जाती है। इस तरीके से आप इसको लेके चल सकते हो। और गोल्डन लाइन के ऊपर देखो इसके नीचे कोई भी नई कैंडल नहीं बनी है, सारी की सारी कैंडल इसको टच करके ही रखी है, तो इसमें आप होल्ड करके पोजीशन रख सकते हो। और देखो चार हज़ार तीन, चार हज़ार दो सौ से लेके पाँच हज़ार दो सौ लमसम हज़ार रुपये का, यानी कि आपको 25% का गेन इस पर्टिकुलर स्टॉक में मिल जाता है 7 अक्टूबर से लेके और आपको नवंबर के पीरियड तक इतना सारा प्रॉफिट आपको इस स्टॉक में दे दिया है। तो गोल्डन पीरियड की जो मूविंग एवरेज है दोस्तों वो अच्छा काम करती है। इसके लिए आपको देखना पड़ेगा, आपको खुद से मेहनत करनी होगी, आपको खुद से चार्ट लगा के एनालिसिस करनी होगी, देखना होगा कि कौन से चार्ट में आपको अच्छा खासा मूवमेंट मिल रहा है, उसी चार्ट में आप काम करोगे तो आपको अच्छा खासा मुनाफा होगा। investors के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है एनालिसिस करना चार्ट की। बिना एनालिसिस करके कोई भी शेयर उठा लेने से प्रॉब्लम आती है, क्योंकि कई बार शेयर बहुत ज़ोर से नीचे गिरते हैं और उसके बाद उनका जो प्रॉफिट है वो बना नहीं पाते, उल्टा लॉस हो जाता है और काफ़ी सारी कैपिटल उसमें चली जाती है। तो मैं यही सजेस्ट करूंगा कि दोस्तों चार्टिंग करें, मूविंग एवरेज को यूज़ करें। मूविंग एवरेज बहुत अच्छा इंडिकेटर है, सिंपल मूविंग एवरेज है, और भी काफ़ी सारी मूविंग एवरेजेस जो मैंने आपको दिखाई, स्मूथ, एक्सपोनेंशियल और आपका लीनियर वेटेड, अलग-अलग मूविंग एवरेजेस का इस्तेमाल करें, चेक करें, चार्ट में लगा के देखें, तभी इन्वेस्टिंग करें, उससे पहले इन्वेस्टिंग ना करें।
बिना मतलब में किसी टीवी चैनल को देख के या किसी की बात सुन के आप अपनी जो यहाँ पर ट्रेड्स ना लें, उससे नुकसान ही होता है। तो चार्टिंग करें, हर एक ब्रोकर के पास चार्ट अवेलेबल है। मैं नहीं कहता कि आप मेटा ट्रेडर 4 ही इस्तेमाल करें, कोई भी software इस्तेमाल कर सकते हैं। मेटा ट्रेडर 4 को हम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे चार्टिंग एनालिसिस की चीज़ें, टूल्स मिल जाते हैं जो ब्रोकर के चार्टिंग प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल नहीं होते हैं, बहुत लिमिटेड चीज़ें होती हैं। मेटा ट्रेडर 4 की एक खास बात यह भी है कि इसमें हम अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं, लगा सकते हैं, कोई मार्केट से स्ट्रेटजी उठा के इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि मार्केट में MT4 की लमसम 6 लाख से 7 लाख Indicator ऑलरेडी अवेलेबल हैं। कोई भी डाउनलोड करो, इसमें लगा लो और यूज़ कर लो। तो इस तरीके से दोस्तों मूविंग एवरेज का इस्तेमाल किया जाता है। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। आप भी करिए प्रैक्टिस, अपने पास चला के देखिए, आपको लगता है कि अच्छा काम कर रही है तो उसको अपने ट्रेडिंग बिहेवियर में, अपने रूटीन ट्रेडिंग में लाइए और उसके हिसाब से ट्रेडिंग कीजिए। अगर आप चाहते हैं software परचेज़ करना, MT4 purchase करना, तो आप हमारी website W W W dot M C X sure Gain पे जा सकते हैं। आपको बहुत ही वाजिब दाम पे ये सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगा software. तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, फिर बात करेंगे किसी और नए और अच्छे Indicator के बारे में जिसको भी आप यूज़ कर सकते हो। अब इसमें लेमैन भी जो जिनको बिल्कुल चार्टिंग नहीं आती, बिल्कुल एनालिसिस नहीं आती, वो भी शायद समझ गए होंगे मूविंग एवरेज किस तरीके से इस्तेमाल करनी है। आप आसानी से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और यूज़ करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ अगले वीडियो में। Bye bye, take care, happy trading और wish you a very very happy Diwali guys.